ritwik bhowmik, ये नाम जो है सिर्फ एक वेब सीरीज की वजह से मुझे याद रह गया और उस वेब सीरीज का नाम है बंदिश बैंडिट्स। अगर ये वेब सीरीज आपने नहीं देखा है तो अमेजॉन प्राइम पे आया था। ये पूरी की पूरी वेब सीरीज जो है एक म्यूजिकल जर्नी को दर्शाती थी। उसको देखने के बाद से भाई मैं अभी तक वेट कर रहा हूँ उसका सीजन टू कब आएगा। अब ritwik bhowmik की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इस वेब सीरीज के मेन लीड रोल में आपको देखे जाने वाले हैं ritwik bhowmik एज अभिमन्यु सिंह। तो Sony Liv पे रिलीज हुई है Jehanabad Love and War. ये वेब सीरीज कैसी है, ये वेब सीरीज क्या आपका टाइम वेस्ट करने वाली है या आपको एंटरटेनमेंट दे करके जाएगी, इसी बारे में बात करूंगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो और वीडियो का एंड तक जरूर देखना। वेब सीरीज कैसी है, अच्छी है या बुरी है, इसके बारे में बात करूं, लेकिन उससे पहले बता दूं कि भाई इसकी स्टोरी लाइन क्या है, आप किस वजह से इस वेब सीरीज को देखने वाले हो। कहानी में है कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, उस कैरेक्टर के बारे में सबसे पहले बताना चाहूंगा। यहाँ पे सबसे मेन कैरेक्टर आपके दिमाग में अगर रह जाएगी तो वो है कस्तूरी, कस्तूरी मिश्रा, जो कि एक स्टूडेंट है और बहुत ही अल्हड़ किस्म की है। अपनी शादी को लेकर के भाई बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है, लेकिन उसे शादी करनी है अपने पसंद से और लव मैरिज। अब कस्तूरी के सामने में आते हैं अभिमन्यु सिंह, जो कि एकदम यंग एंड हैंडसम से है और उसकी रैगिंग करने की कोशिश की जाती है, लेकिन एंड ऑफ the time पता चलता है कि वो एक टीचर है। तो ये हो गए दो मेन कैरेक्टर। इसके बाद दो और कैरेक्टर है जो भाई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे नजरिए से, क्योंकि जब इनका इंट्रोडक्शन हुआ है तो बहुत ही डार्क तरीके से हुआ है और आपके दिल और दिमाग में थोड़ा सा अलग सी हलचल मचा करके जाएगी। मैं सबसे पहला नाम लेना चाहूंगा parambrata chatterjee. सबसे पहली चीज की इस बंदे की एक फैन फॉलोइंग अलग है। ये बंगाल से बिलोंग करते हैं और ये एक बहुत ही अच्छे बंगाली एक्टर है और इनकी एक्टिंग स्किल के वजह से ही हम इनको अलग अलग लैंग्वेजेस में कई बार देखे हैं। खास करके हिंदी इंडस्ट्री में जो है इनकी पकड़ अच्छी खासी बनती जा रही है और बनती जा नहीं रही है, बन चुकी है काफी पहले ही। और यही वो पहला रीजन है जिस बंदे की वजह से ये वेब सीरीज देखने का मूड किया मेरा। अब इसके अलावा दो और कैरेक्टर है, एक जो आगे चल करके ससुर जी बनने वाले हैं और दूसरा कैरेक्टर जो है वो मामा का रोल प्ले करते हैं। I think introduction बहुत ज्यादा हो चुका है। अब बात करते हैं स्टोरी की कि स्टोरी किस बारे में है। देखो स्टोरी में दिखाया जा रहा है एक नक्सलवाद एज यूजुअल अपने हक के लिए लड़ रहा है और कहानी जो है बिहार के गया में जहानाबाद है, वहां के ऊपर में कहानी बेस है और वहां पे दिखाया जा रहा है कि ये नक्सलवाद है और जेल में आने के बाद जो है वो अपना एक अलग पॉलिटिक्स चला रहा होता है। मतलब उसकी जो लड़ाई है हमेशा के जैसे बहुत ज्यादा डार्क है, उसके हक के लिए, उसके लोगों के लिए, जो कि लोग उनको अपनी बराबरी नहीं दे रहे हैं। अब इस चीज को प्लस और माइनस में घुमाने के लिए जो है कुछ पॉलिटिकल एंगल डाला गया है, जैसे कि आज तक हमने सारे वेब सीरीज में देखा है कि भाई वो पॉलिटिकल एंगल प्लस और माइनस में डिपेंड होता है, कभी नुकसान कभी फायदा, और हमेशा से अपना दल बदलते हुए देखे जाते हैं। तो नक्सलवाद जो है वो parambrata chatterjee है जो कि as a Deepak role play कर रहे हैं। वहीं पॉलिटिकल एंगल को जो है वो कोई कपूर साहब है, मैं नाम भूल गया हूँ। वैसे इनको बहुत ज्यादा देखा है और सच बताऊं ये बंदा शक्ल से ही इतना अमीर दिखता है ना कि ये बिहार वाले लैंग्वेज के साथ में और बिहार के अटायर के साथ में कहीं पे भी फिट नहीं बैठता है। इनके अलावा पूरे वेब सीरीज में जितने भी लोग हैं उन लोगों ने लैंग्वेज को बहुत अच्छे से पकड़ा है, जैसे कि हमारा लड़का लोग या फिर कान के नीचे ऐसा बजाएंगे ना तो भाई वो सारी लैंग्वेज को अच्छे से पकड़ा है, कहीं पे भी ये फील नहीं होने देते कि ये एक्टिंग कर रहे हैं, मतलब इतने अच्छे से अडॉप्ट किया है। लेकिन कपूर साहब कहीं से भी नहीं, कपूर साहब तो कपूर साहब ही थे। ओके, अब बात करना चाहूंगा कहानी के उस पार्ट के बारे में जिसकी वजह से जो है इस पूरे वेब सीरीज का टाइटल बना है, Jehanabad love and war. War का एंगल तो आपको बता चुका हूं, लव एंगल क्या है। लव एंगल यहाँ पे अभिमन्यु सिंह और कस्तूरी के बीच में है। कस्तूरी एक स्टूडेंट है और उसको धीरे धीरे प्यार होने लग जाता है अभिमन्यु सिंह की वजह से, because वो बिहार के हिसाब से और वहां के लोगों के हिसाब से काफी ज्यादा अपडेटेड है, इंग्लिश में बात करता है, बहुत ज्यादा हैंडसम है, यंग है और टीचर के हिसाब से टीचर तो कहीं से भी लगता ही नहीं है, यानी हर लड़कियों का ड्रीम वाला बॉय होता है ना भाई, वो है। तो यहाँ पे इनका लव स्टोरी चल रहा होता है। अब ये लव स्टोरी एंड तक पहुंचते पहुंचते किस तरह से डार्क मोड ले लेती है और आपका पूरा थीम चेंज कर जाती है, आपकी एक्सपेक्टेशन जो रहती है और आपके दिमाग में जो चल रहा होता है बिल्कुल उसका उलट निकलता है। क्योंकि मैंने जब स्टार्टिंग के कुछ एपिसोड्स देखे बस यही सोच रहा था मुझे बख्श दो, मैं नहीं देखना चाहता हूँ, ऐसे हजारों वेब सीरीज आते हैं और उसको कोई भाव तक नहीं देता है। लेकिन यहाँ पे आपको ritwik bhowmik बहुत ही ज्यादा इंप्रेस करते हुए दिखेंगे, उनकी एक्टिंग और उनका जो एक कैरेक्टर में घुसे रहना वो आपको बहुत ही ज्यादा अमेज कर जाएगा। और मुझे लगता है कि इस बंदे को अच्छे से पता है कि किस तरह से स्क्रिप्ट का सिलेक्शन करना चाहिए, क्योंकि भाई ये अपने कैरेक्टर को एकदम जबरदस्त निभाते हैं। मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बंदिश बैंडिट्स का नाम इसलिए लेता हूं क्योंकि इसके पीछे का रीजन है कि भाई वो बंदा का परफॉर्मेंस याद रह गया। ऐसा किसी भी एंगल से उस वेब सीरीज में नहीं लगता है कि वो सिंगर नहीं है। अब बात करते हैं उस बंदी के बारे में जिनके ऊपर में फोकस पूरा एंड में जाता है, यानी वेब सीरीज का एंड जो कि क्लिफ हैंगर छोड़ा जाता है वहां पे जाता है। मैं बात कर रहा हूँ harshita gaur की। हाँ, इनकी भी एक्टिंग को देखने के बाद इनका नाम सर्च करने का मन कर गया, यानी कस्तूरी की बात कर रहा हूँ। हीरोइन जो है किस तरह से रेबल बन जाती है और इसके बाद आगे की कहानी क्या होगी, ये सारी चीज जानने के लिए आपको पूरा वेब सीरीज देखना होगा। I think अब तक आपको समझ में आ चुका होगा कि वेब सीरीज का मूड क्या है, थीम क्या है और आपको एंड तक क्या देने वाली है। बात करते हैं डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले, क्योंकि परफॉर्मेंस के बारे में पहले ही बता चुका हूं। तो स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन की अगर बात की जाए तो भाई मेरे हिसाब से ये जो दस एपिसोड बनाया गया है, इतना लंबा वेब सीरीज रखा गया है, शुरुआत में तीस तीस पैंतीस पैंतीस मिनट का रहता है, एंड होते होते एक एक घंटे के एपिसोड हो जाते हैं। तो भाई मेरे हिसाब से इस वेब सीरीज को जो है थोड़ा सा शॉर्ट रखना चाहिए था। इसको अगर आप स्लो बर्न के हिसाब से दिमाग में लेके चलो कि आपको एक स्लो वेब सीरीज देखनी है तो आप इसको देख सकते हो, वरना आपको बहुत ज्यादा बोर कर जाएगी, क्योंकि एक एक सीन इतना ज्यादा स्ट्रेच हुआ हुआ दिखता है और ज्यादातर सीन्स जो है बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल है, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ज्यादा web series and content consume कर लिया है, जिसकी वजह से हमें पता चल जाता है कि आने वाले पांच मिनट के अंदर में क्या दिखाया जाने वाला, तो आप फास्ट फॉरवर्ड करना शुरू कर दोगे दस दस सेकंड भगा करके, क्योंकि मैंने तो भाई वही किया है। वो समझ में आ जा रहा है कि आगे का क्या लाइन है, आगे की इमोशन क्या है, कब किस होने वाला है, कब किस तरह के डायलॉग आने वाले हैं, थोड़ा सा आगे भगाना बनता था। सो हाँ, ये एक तरह का स्लो बर्न वेब सीरीज है, आपके पास में खुला टाइम होना चाहिए और पूरा दस एपिसोड आप देख पाओ, उतनी सहन शक्ति होनी चाहिए। बात करते हैं कि ये वेब सीरीज जो आप अपने फैमिली के साथ देख सकते हो या नहीं, तो नहीं, आप अपने फैमिली के साथ नहीं देख सकते हो, क्योंकि इसके अंदर में जो है खुली तरह से गाली दी गई है। अब अगर सोच रहे हो कि ये सारी चीज हजम हो जाएगी, गाली गलोची है, लेकिन इसके अंदर में कुछ सीन्स भी है जो कि भाई कपल्स के बीच में होते हैं, वो चीज अगर आप इग्नोर कर सकते हो तो फैमिली के साथ में ये वेब सीरीज देख सकते हो। That's it from my side. अगर आप अभी भी वेट कर रहे हो कि ये वेब सीरीज आपको एंटरटेन करेगी या आपका टाइम वेस्ट करेगी, ये जानने के लिए तो मैं बता देता हूं, अगर आपको स्लो बर्न पसंद है तो एंटरटेन कर जाएगी। अगर आपने इस तरह के बहुत ज्यादा वेब सीरीज देख रखे हैं, बहुत ज्यादा ट्विस्ट एंड टर्न आपको पहले से पता है, तो भाई ये वेब सीरीज आपको उतना ज्यादा एंटरटेन नहीं करने वाली है। सो यही था मेरे तरफ से, और आप बताओ अगर आपने ये वेब सीरीज देख लिया है Jehanabad Love and War, आपको कैसा लगा ये चीज कमेंट सेक्शन पे जरूर बताना। क्या आप किसी को रेकमेंड करना चाहोगे? मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।